देश को नया संसद भोवन मिल चुका है प्रधान मंत्री नेरिंद मोदी ने रविवाज सुभै नहीं संसद भोवन का उर्भाटन किया नया संसद भोवन में लोकसवा में 888 और राज्यसवा में 384 सदिस्यों के बैठने की वेवस्ता है नया संसद भोवन बनने से अब लोगों के मन में ये सवाल उठ रहा है कि पुराने संसद भोवन का क्या होगा क्या उसे ढहा दिया जाएगा तो इस सवाल का जवाब है नहीं ऐसा बिलकुल नहीं होगा पुरानी पार्लेमेंट बिल्डिंग देश की आर्केलोजिकल एसेट है ऐसे में इसे तोड़ा नहीं जाएगा और इसे कंजर्ब करके रखा जाएगा जिस Central Vista Redvelopment Project के तेयत नहीं संसद भोवन का निर्माण हुआ है उस प्रोजेक्ट में पुरानी संसद भोवन के रिनोवेशन का काम भी शामिल है Central Vista Redoubleman Project की Official Website पर लिखा है कि Central Vista Project के अंदर आने वाले किसी भी विरासत भवन जैसे India Gate, Parliament, North और South Block, रास्टे अभिलेखागार को तोड़ा नहीं जाएगा मार्च 2021 में केंद्री आवास एवं सहरी मामलो के मंत्री हर्दी पूरी ने राज्यसवा में बताया था कि नए संसद भवन का काम पुरा हो जाने के बाद पुराने संसद भवन की मरमत कराई जाएगी ताकि उसका वेकल पिक इस्तमाल किया जा सके हाला कि पूरी ने यहां ये सपस्ट नहीं किया था कि पुराने संसद भवन का इस्तमाल किन कामों के लिए किया जाएगा वहीं अब कुछ रिपोर्ट्स में बताय जा रहा है कि नई संसद भवन को रिनेवट कर इसका इस्तमाल संसेदिया आयोजुनिय के लिए किया जाएगा रिपोर्ट के अनुसार मौजुदा संसद भवन को एक म्यूजियम में कन्वर्ट किया जा सकता है ताकि आने वाली जनरेशन्स को देश की लोकतांत्रिक यात्रा के बारे में बताय जा सके